नमस्कार बच्चों, स्वागत है आपका आपके अपने channel our classroom let's learn पर। और आज तिथि है 28 सितंबर 2020। हम कर रहे हैं अपनी Worksheet नंबर तिहत्तर। कक्षा छठी से आठवीं के विद्यार्थियों के लिए Worksheet है और इस Worksheet में हमें बताया गया है समय के विषय में कि समय बहुत ही उपयोगी है, समय बहुत कीमती है। तो Worksheet में हमें कहा गया है कि समय बहुत कीमती है। हमें हमारे अध्यापक हमें हर काम समय के अनुसार करने का सबक देते हैं। तो अध्यापक आपको कहते हैं कि समय सारणी बनाइए और उसके हिसाब से काम कीजिए। तो काम समय के अनुरूप करने में घड़ी हमारी मदद करती है। आओ हम समय संबंधित और जानकारी प्राप्त करें। तो बच्चों, आपको पता है कि एक घंटे में कितनी मिनट होती हैं? एक घंटे में होती हैं साठ मिनट और एक मिनट में होती हैं साठ सेकंड। तो इससे आप समय के विषय में और भी बहुत सी चीज़ें पता लगा सकते हैं, जैसे दो घंटे में कितनी मिनट होती हैं या दो मिनट में कितनी सेकंड होती हैं। तो आइए देखते हैं Worksheet में और हमें क्या दिया गया है। एक दिन में चौबीस घंटे होते हैं। बारह घंटे के अंतर के लिए ए एम व पी एम का प्रयोग करते हैं। जैसे रात बारह बजकर एक मिनट बजे से दिन के ग्यारह बजकर उनसठ मिनट बजे तक समय के साथ ए एम तथा दिन के बारह बजकर एक मिनट के समय से रात के ग्यारह बजकर उनसठ मिनट के समय तक समय के साथ पी एम लगाते हैं। तो आपने देखा होगा ना कि जब सुबह का समय दिखाते हैं तो ए एम लगा होता है और शाम का समय दिखाने के लिए पी एम लगा होता है। तो जैसे सुबह छः बजे का समय अगर दिखाना है तो छः ए एम लिखेंगे और शाम छः बजे का मतलब है छः पी एम। आओ इसी से संबंधित कुछ गतिविधियाँ करें। तो अब हमें यहाँ पर जो दिया गया है समय दिया गया है जिसे हमें ए एम और पी एम में दिखाना है। तो सबसे पहले दिया है सुबह चार बजे का अर्थ होता है चार ए एम। तो इसी तरह से सुबह नौ बजे का अर्थ क्या हो जाएगा? सुबह नौ बजे को आप लिखेंगे नाइन ए एम। और शाम सात बजे का अर्थ क्या होगा? शाम का समय है तो हम पी एम का प्रयोग करेंगे और हम लिखेंगे सेवन पी एम। तो अब देखते हैं आगे Worksheet में हमें क्या दिया गया है। आगे Worksheet में नीचे कुछ काम लिखे हैं, आप ये काम किस समय करते हो नीचे दी गई घड़ी में दर्शाइए। तो आपको यहाँ पर घड़ी में दर्शाना है कि आप वो काम किस समय करते हैं। तो आइए देखते हैं। सुबह जागने का समय, अगर आप छः बजे उठते हैं तो आपको पता है कि छः पर आप घंटे की सुई को दिखाएंगे और बारह पर मिनट की सुई को दिखाएंगे, तो ये हो जाएगा छः ए एम। घर में पढ़ाई करने का समय, अगर आप सुबह नौ बजे पढ़ने बैठते हैं तो आप इसमें नौ बजे का समय दिखाएंगे और लिखेंगे नौ ए एम।
खेलने का समय आप शाम को मान लीजिए पाँच बजे खेलने जाते हैं तो आपको पता है कि घंटे की सुई पाँच पर और मिनट की सुई बारह पर तो ये हो जाएगा शाम के पाँच बजे यानी कि सेवन पी एम। और परिवार के साथ वक्त बिताने का समय यानी कि आप हो सकता है जब आप शाम को खाना खाने बैठते हैं तो सारा परिवार इकट्ठा बैठता हो तो वो होता है शाम को सात बजे, आठ बजे या साढ़े सात बजे तो आप इसमें साढ़े सात का टाइम भी दिखा सकते हैं। और आपको पता है कि साढ़े सात का टाइम होता है सात तीस तो आप यहाँ पर सात तीस पी एम लिखेंगे। और अब आगे देखते हैं आगे की एक्टिविटीज़ में हमें क्या दिया गया है। आगे की एक्टिविटी में हमें कुछ घड़ियाँ दिखाई गई हैं और उन घड़ियों में हमें बताना है कि किस घड़ी में क्या हो रहा है। तो उपरोक्त घड़ी ए बी सी व डी के में अंकित समय से संबंधित निम्नांकित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ढाई किस घड़ी में बजे हैं? तो ढाई आप देख सकते हैं कि ढाई बजे हैं आपकी डी क्लॉक में, तो ये आ गया डी। घड़ी बी में कितने बजे हैं? तो घड़ी बी में कितने बज रहे हैं देख सकते हैं आप, घड़ी बी में जो है बारह बज रहे हैं और हमें ये नहीं पता कि वो सुबह के बारह हैं या शाम के, तो हम लिखेंगे बारह। किस घड़ी में बारह बजने में दो घंटे पैंतालीस मिनट बाकी हैं? तो ऐसा आप सी घड़ी में होते हुए देख सकते हैं, तो यहाँ पर आएगा सी। पौने आठ बजे का अर्थ आप घड़ी ए को देखेंगे तो इसमें पौने आठ बज रहे हैं और उसको हम क्या कहेंगे, सात बजकर पैंतालीस मिनट। आप अपने समय का अगला प्रश्न जो हमें दिया गया है उसमें पूछा गया है कि आप अपने समय का सदुपयोग कैसे करते हैं, अपने शब्दों में लिखो। तो ये मैंने आपके लिए कुछ कुछ वाक्य लिख दिए हैं और कुछ वाक्य आपको अपने आप लिखने हैं। जैसे मैंने लिखा है, मैं अपने समय का सदुपयोग बहुत ही अच्छे से घड़ी की मदद से बनाई गई समय सारणी के अनुसार, यहाँ पर आप सारणी लिखेंगे इसे, तो सारणी के अनुसार करता या करती हूँ। मैं छः ए एम यानी कि सुबह छः बजे पर उठ जाता हूँ। साढ़े सात बजे तक योगाभ्यास के बाद मैं खाना खाकर माँ की मदद करती हूँ। साढ़े आठ ए एम से साढ़े बारह पी एम। अब देखिए दोपहर के बारह बज गए थे तो दोपहर के बारह बजे के बाद क्या आ जाएगा, पी एम तक मैं पढ़ाई करती हूँ। तो इसमें आगे आप और भी वाक्य जोड़ सकते हैं कि जैसे आप टीवी किस समय देखते हैं शाम के समय, और खेलने किस समय जाते हैं, और परिवार के साथ बैठकर खाना किस समय खाते हैं, वो वाक्य आप अपने आप जोड़ सकते हैं।
तो बच्चों, ये थी आज की आपकी Worksheet और इस Worksheet को हमने बड़े अच्छे से किया। अब हम मिलेंगे अपनी नई Worksheet के साथ। तब तक आप अपनी समय सारणी के अनुसार अपना समय व्यतीत कीजिए और समय का सदुपयोग कीजिए। धन्यवाद।